Subscribe our channel and press the bell icon to get latest updates of our recipes.
Hello friends, welcome to our cooking channel cook with KaurD. कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, खीर तो आपने बहुत खाई होगी, लेकिन आज हम बनाएंगे एक अलग तरह की खीर। ये खीर खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है और एक बार इस खीर को आप खाएंगे तो यकीन मानिए आप बाज़ार की rasmalai या रबड़ी भी भूल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे रसगुल्ले की खीर। रसगुल्ले की खीर खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इंस्टेंट आप कुछ मीठा बनाना चाहते हैं या घर पे एकदम से गेस्ट आ जाते हैं तो आप ये वाली रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए रसगुल्ले की खीर बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने लिए हैं तीन बड़े साइज़ के रसगुल्ले और छः मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के रसगुल्ले, छोटे वाले रसगुल्ले लिए हैं। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा केसर। केसर ऑप्शनल है, लेकिन मैं आपको एडवाइस करूंगी आप केसर ज़रूर डालिएगा। दो हम इसमें डालेंगे छोटी इलायची। थोड़े से मैंने लिए हैं ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स को मैंने बारीक काट लिया है। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के डाल सकते हैं। एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी। मीठा अगर आप कम पसंद करते हैं तो चीनी कम डालिएगा। तीन बड़े कप मैंने लिए हैं दूध, तो तीन कप ये दूध है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक पैन या कढ़ाई ले लेंगे और उसमें दूध डाल देंगे। तो दूध को हम एक उबाल आने तक पहले गरम करेंगे अच्छी तरह से। तो ये देखिए दूध में एक उबाल आ चुके हैं। गैस का जो फ्लेम है वो मैंने मीडियम रखा हुआ है। अभी हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें जो हमने छोटी इलायची दो ली थी उसको भी डाल रही हूँ। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा फ्रेंड्स हम इसमें डालेंगे केसर। केसर डालने से इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा और इसमें का जो फ्लेवर है वो भी बहुत अच्छा हो जाएगा। तो अभी हम इसको थोड़ी देर पकने देते हैं। धीमी आंच पे हमने दूध को पकाना है। दूध को हम तब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़ा गाढ़ा नहीं हो जाएगा। तो तभी तक हम क्या करते हैं, जो हमने तीन बड़े साइज़ के रसगुल्ले लिए थे उनको ऐसे क्रश कर लेंगे। दूध को आपने लगातार बीच-बीच में चलाते रहना है। तो फ्रेंड्स, ये तीनों रसगुल्ले थे, मैंने इनको अच्छी तरह से क्रश कर लिया। तो ये देखिए दूध पहले से जो काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। हमने जितना दूध लिया है उससे ये थोड़ा, जब हम ऐसे इसको लगातार पकाएंगे तो कम हो जाएगा। इसी स्टेज पे मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। चीनी फ्रेंड्स मैंने एक बड़ा चम्मच डाली है, आप चाहें तो आधा चम्मच भी डाल सकते हैं, क्योंकि हम इसमें रसगुल्ले डालेंगे तो वो ऑलरेडी मीठे होते हैं, तो ये खीर काफ़ी अच्छी मीठी बनती है। इसी के साथ हमने जो रसगुल्ले लिए थे, जो हमने तीन रसगुल्ले क्रश किए हैं, उनको भी डाल देंगे और इनको तीन चार मिनट तक पकाएंगे।
फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये खीर बहुत ही टेस्टी बनती है। जब आप ये रेसिपी ट्राई करेंगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अभी हम इसको तीन चार मिनट पका लेंगे। ये देखिए पहले से और भी गाढ़ी हो चुकी है और किनारों से हमें पता चल रहा है कि दूध पहले से कितना कम हो चुका है। तो अभी हम इसमें जो छोटे साइज़ के हमने छः रसगुल्ले लिए थे वो भी इसमें डाल देंगे और इनको डालने के बाद इसको दो तीन मिनट और पकाएंगे। तो अभी हम इसको दो तीन मिनट और पकने देते हैं। उसके बाद आप इसको चाहें तो गर्म सर्व कर सकते हैं या इसको रूम टेम्परेचर पे थोड़ा ठंडा होने दीजिए, और अगर आप चाहें तो इसको फ्रिज में रखकर बिल्कुल ठंडा भी सर्व कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छी गाढ़ी ये हमारी खीर तैयार हो चुकी है। तो अभी हम इसको सर्व करेंगे। तो मैं आप इसको एक बाउल में सर्व कर रही हूँ। ये देखिए। तो अभी फ्रेंड्स हम इसको ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देते हैं और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे केसर के धागे। तो फ्रेंड्स आप ये वाली रेसिपी ट्राई कीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स जल्दी ही मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। और जब भी आपके घर पे आप इंस्टेंटली कुछ भी मीठा बनाना चाहते हैं या अचानक से घर पे मेहमान आते हैं तो आप ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। बहुत ही यमी और डिलीशियस सी ये खीर बनती है। तो फ्रेंड्स जल्दी ही मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए, तब तक के लिए bye, take care, have a nice day friends.